दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करेन्ट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ज़िंदगी में रिस्क लेने से कभी मत डरो, या तो जीत मिलेगी और हार भी गए तो सीख मिलेगी। Good morning friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 15 जनवरी और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें। और अगर ये वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक करके मोटिवेट करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो आखिरी तक देखें। एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए तो फिर दोस्तों फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एक परिवार एक नौकरी योजना शुरू की है? दोस्तों ये महत्वपूर्ण योजना शुरू की है सिक्किम के सीएम ने। देखिए दोस्तों, सिक्किम के जो सीएम है पवन कुमार चामलिंग ने 12 जनवरी को एक परिवार एक नौकरी की योजना की शुरुआत की है। और दोस्तों इस योजना के माध्यम से हर उस परिवार के एक सदस्य को रोजगार देगी जिसमें किसी सदस्य के पास राज्य में सरकारी नौकरी नहीं है। इस योजना के तहत खेती और कृषि क्षेत्र में सभी ऋण निरस्त कर दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छा, ये काफ़ी अच्छी योजना है, इसको सभी राज्यों को लागू करना चाहिए। तो ये राज्य कर दिया दोस्तों सिक्किम ने। ठीक है, आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर अगला क्वेश्चन है हमारा, अपने उपन्यास थिंग्स टू लीव बिहाइंड के लिए सुशीला देवी साहित्य पुरस्कार किसने जीता है? दोस्तों अपने उपन्यास थिंग्स टू लिव बिहाइंड के लिए सुशीला देवी साहित्य पुरस्कार जीता है नमिता गोखले ने। ठीक है, ऑप्शन सी। ठीक है, 12 जनवरी दोस्तों अपने उपन्यास थिंग्स टू लीव बिहाइंड के लिए सुशीला देवी साहित्य पुरस्कार जीता है नमिता गोखले ने। और आपको बता दें दोस्तों कि Bhopal literature and arts festival के पहले संस्करण में उन्हें एक महिला लेखक द्वारा लिखित सर्वश्रेष्ठ फिक्शन पुस्तक श्रेणी में सम्मानित किया गया। ठीक है, और इस साहित्यिक कार्यक्रम में 70 से अधिक लेखकों और कलाकारों ने भाग लिया था। तो आप याद रखिएगा, उनको उपन्यास थिंग्स टू लिव बिहाइंड के लिए सुशीला देवी साहित्य पुरस्कार मिला है नमिता गोखले को। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, रणनीतिक राइजिंग स्टार कोर के 14वें कोर कमांडर के रूप में पदभार किसने संभाला है? तो संभाला है लेफ्टिनेंट जनरल जे एस नयन। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जैन नहीं है, नयन है। ठीक है, नयन, तो ये आप याद रखिएगा यहाँ पे। दोस्तों 12 जनवरी को लेफ्टिनेंट जनरल जे एस नयन ने रणनीतिक राइजिंग स्टार कोर के 14वें कोर कमांडर के रूप में पदभार संभाल लिया है। और राइजिंग स्टार कॉर्प्स को दोस्तों 2005 में गठित किया गया था और भारतीय सेना का सबसे युवा दल है। ठीक है, यहाँ पर याद रखिएगा। इसके अलावा जम्मू, सांबा और कठुआ सहित जम्मू कश्मीर, जम्मू क्षेत्र के 3 जिलों में इसका संचालन क्षेत्र है। ठीक है, तो रणनीतिक राइजिंग स्टार कोर के चौदहवें कोर कमांडर के रूप में किसने पदभार संभाला है? Lieutenant general J S Nayan. फिर हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ है दोस्तों, जीएसटी परिषद ने मंत्रियों के समूह का गठन किया है। इस मंत्रियों के समूह की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी? तो की जाएगी सुशील कुमार मोदी, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों 12 जनवरी को जीएसटी परिषद ने मंत्रियों के समूह की स्थापना का निर्णय लिया है और इसकी अध्यक्षता बिहार के उप मुख्यमंत्री जो सुशील कुमार मोदी करेंगे, ठीक है। और दोस्तों यह जो है वस्तु और सेवा कर की शुरुआत के बाद राज्यों द्वारा होने वाले राजस्व की कमी का अवलोकन करेगा और यह समिति दोस्तों राज्यों के राजस्व को बढ़ावा देने के लिए भी कदम सुझाएगी, ठीक है। अध्यक्षता कौन करेगा? सुशील कुमार मोदी। चलिए, अगर वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें। टारगेट लाइक्स का आज का सत्रह हज़ार लाइक्स का, तो फटाफट दोस्तों वीडियो लाइक करके अपना प्यार और सपोर्ट जरूर दिखाएं। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने ब्रह्मा दत्त को अपना अपना गैर कार्यकारी अंशकालिक अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एस बैंक, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों एस बैंक ने 12 जनवरी 2019 को ब्रह्मा दत्त को गैर कार्यकारी अंशकालिक अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। यह नियुक्ति जुलाई 2020 तक रहेगी, ठीक है। और वह दोस्तों एक स्वतंत्र निदेशक के रूप में जुलाई 2013 से यस बैंक के बोर्ड में शामिल रहे हैं और एक पूर्व आईएएस अधिकारी हैं और कैबिनेट सचिवालय और सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्रालय में सचिव थे, ठीक है। तो आप याद रखिएगा, ब्रह्मा दत्त को अपना गैर कार्यकारी अंशकालिक अध्यक्ष से नियुक्त किया है, यस बैंक का नियुक्त किया गया है, ठीक है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, सामान्य श्रेणी में 10% आरक्षण प्रदान करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो दोस्तों ये बन गया है गुजरात, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों गुजरात जो है सामान्य श्रेणी में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए नौकरियों और शैक्षिक संस्थानों में 10% आरक्षण प्रदान करने वाला पहला राज्य बन गया है और यह लागू हो गया 14 जनवरी 2019 से, ठीक है। और नए कोटे की पात्रता केवल उन्हीं नौकरियों और प्रवेशों पर लागू होगी जिनकी घोषणा कर दी गई है, लेकिन अभी तक यह प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है, ठीक है। तो पहला राज्य बन गया है गुजरात, ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, प्रीमियर बैडमिंटन लीग का खिताब किसने जीता है? दोस्तों प्रीमियर बैडमिंटन लीग का खिताब जीत लिया है बेंगलुरु रैप्टर्स ने, ठीक है, ऑप्शन डी, ठीक है। देखिए दोस्तों 13 जनवरी को प्रीमियर बैडमिंटन लीग यानी पीबीएल खिताब जीत लिया है। फाइनल मुकाबले उन्होंने मुंबई रॉकेट्स को हराया। किसको हराया है? मुंबई रॉकेट्स को बेंगलुरु रैप्टर्स ने, ठीक है। और इसका स्वामित्व तो जो है दोस्तों Matrix badminton team works private limited के पास है, ठीक है, तो आप याद रखिएगा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है, मोहम्मद जुल्फिकारुद्दीन का निधन हो गया है, वह किस खेल से संबंधित थे?
किस खेल संबंधित है? फुटबॉल से, ठीक है। देखिए दोस्तों, भारत के पूर्व फुटबॉलर हैं मोहम्मद जुल्फिकारुद्दीन का, इनका तेरह जनवरी को निधन हो गया है। और वह दोस्तों भारतीय फुटबॉल टीम का हिस्सा थे जिन्हें उन्नीस सौ छप्पन में मेलबर्न में ओलंपिक में भाग लिया था। और उन्हें दोस्तों उन्होंने उन्नीस सौ अंठावन में टोक्यो एशियाई खेलों और मलेशिया में मर्डेका कप में भारत का प्रतिनिधित्व किया था, ठीक है। और वह दोस्तों 1955 से उन्नीस सौ सड़सठ तक संतोष ट्रॉफी में आंध्र प्रदेश के कप्तान थे, ठीक है। तो प्रसिद्ध फुटबॉलर थे मोहम्मद जुल्फिकारुद्दीन जिनका निधन हो गया। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत के सबसे बड़ी स्टार्टअप इकोनॉमी इकोसिस्टम का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? दोस्तों भारत का सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम का उद्घाटन किया गया है केरल में, ठीक है, ऑप्शन ए। देखो दोस्तों के तेरह जनवरी को ये केरल में भारत का सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम उद्घाटन किया गया है। और इसके तहत दोस्तों आपको बता दें केरल स्टार्टअप मिशन के तहत एकीकृत स्टार्टअप कॉम्प्लेक्स में मेकर विलेज की अल्ट्रा आधुनिक सुविधाएँ शामिल हैं जो हार्डवेयर स्टार्टअप को बढ़ावा देती हैं। और दोस्तों इसमें बता दें कि इसमें बायोनेस्ट शामिल है जो चिकित्सा प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देता है, ठीक है, और हार्डवेयर स्टार्टअप के लिए देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय त्वरक है। तो भारत के सबसे बड़े स्टार्टअप इकोसिस्टम का उद्घाटन किस राज्य में किया? केरल में। सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस कब मनाया जाता है? तो मनाया जाता है प्रतिवर्ष चौदह जनवरी को, ठीक है, ऑप्शन डी। देखो दोस्तों हर वर्ष चौदह जनवरी को भारतीय सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस मनाया जाता है और यह दिवस फील्ड मार्शल द्वारा प्रदान की गई सेवाओं के सम्मान और मान्यता के प्रतीक के रूप में मनाया जाता है, जो चौदह जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को सेवानिवृत्त हुए थे। और दोस्तों के एम करियप्पा भारतीय सशस्त्र बलों के पहले कमांडर थे। कौन थे? भारतीय सशस्त्र बलों के पहले कमांडर कौन थे? के एम करियप्पा, ठीक है, याद रखिएगा। और ये सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस मनाया जाता है चौदह जनवरी को, ठीक है, ऑप्शन डी। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरु गोविंद सिंह की जयंती मनाने के लिए कितने रुपए के स्मारक सिक्का जारी किया है? तो ये किया है दोस्तों तीन सौ पचास रुपए का, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों प्राइम मिनिस्टर मोदी जी तेरह जनवरी को गुरु गोविंद सिंह की जयंती मनाने के लिए तीन सौ पचास रुपये के स्मारक सिक्का जारी किया है। दोस्तों गुरु गोविंद सिंह जो दसवें सिख गुरु थे, याद रखिएगा। और पाँच जनवरी 2017 को गुरु गोविंद सिंह की तीन सौ पचासवीं जयंती समारोह के दौरान स्मारक डाक जारी किया गया था, ठीक है। तो ये जारी किया गया तीन सौ पचास रुपये का और गुरु गोविंद सिंह जी दस सिखों के दसवें गुरु थे। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा दोस्तों, राष्ट्रीय युवा दिवस यानी नेशनल यूथ डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था, इसका करेक्ट आंसर हो गया था ऑप्शन डी बारह जनवरी को, ठीक है। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय युवा दिवस को मनाया जाता है बारह जनवरी को।
अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है हमारा। आज का क्वेश्चन है, सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी जरूर देख ले दोस्तों। डेली आप मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें, दस मिनट का समय निकाल कर। करेन्ट अफेयर्स के साथ साथ मैं आपका बहुत सारा जीके का भी पार्ट्स कवर करता हूँ, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आए दोस्तों प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करें, इस चैनल को Subscribe करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए दोस्तों। All the best, take care, जय हिंद, जय भारत।